नमस्कार आप देख रहे हैं खबर दिन पर मैं उशेक जुही रुख करते हैं दिन पर की बड़ी खबरों क्यों रहस्थान की राजदानी जैपूर की स्कूलों को सौनबार को बम से उड़ाने की धमकी मेल के जरिये दी गई पुलीस की टीम ने स्कूलों में पहुचकर जाच की पुलीस के अनुसार इन स्कूलों के बच्चों और स्टाफ सदस्यों को भार निकाल लिया गया था पुलीस ने कहा कि धमकी मेल से दी गई है और टीम यह मेल भेजने वाले की पहचान करने की कोशिश कर रही है जोदपुर शेहर से करीब 20 किलोमीटर धूर गाउं में शनिवार को पकड़ी गई 107 करोड की MD ड्रग ने रज़सान प्लीस पर सवाल उठा दिये प्लीस की नाक के नीचे स्थरा के करोडों के ड्रग सप्लाई का कारोबार चल रहा था इस मामले में मुंबई प्लीस ने कारवाई की और शनिवार रात को फेक्टरी पर दबिश दी गई और डेड किलो MD ड्रग और इससे बनाने वाले केमिकल बरामत किये जिनकी मार्केट फेलियो करीब 200 करोड है रजस्तान के दोलपूर में किनर समाच के जरिये तीन दिन का विशेश कारिक्रम आयुजित क्या गया इस कारिक्रम में पूरे जीले साइध देश्विदेश में अपने यजमानों की खुशाली और सलामती के लिए रब से दुआ मांगी गई इस मौके पर पूरे शेहर भर में धुमधाम से शोबयात्रा निकाली गई किनर समाच ने इस मौके पर हनुमान जी के मंदिर में घंटा और अब्दल्ला शाह बाबा के मजार पर मुकुच चड़ा कर कौम की एक्ता की मिसाल पेश की भजनलाल सरकार में कैबिरिट मंतरी की रोईलान मीना को हाई कोट से करीब 12 साल पुराने मामले में रहात मिल गई जस्तिस सुदेश बंसल की पीट ने रेलवे कोट में की रोईलान मीना के खिलाफ चल रहे प्रोसीडिंग पर अंत्री म्रोक लगा दी दर असल की रोईलान मीना साइट चार वेक्तियोपन नो अप्रेल 2012 को दो सा रेलवे स्टेशन पर ट्रेन रोखने का आरोप है इससे लेकर रेलवे कोट में ट्रायल चल रहा था जिसके खिलाफ की रोईलान मीना ने हाई कोट में याचिका दायर की थी इस पर सुनवाई करते हुए कोट ने किरोलान मीना को रहात दी भारती जनता पार्टी की आईटी सेल को लेकर यूट्यूबर धूबराटी के ट्वीट को रिट्वीट करने पर अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ दायर अपरादिक मानहानी मामले में केजरिवाल की और से दायर याचिका पर सुप्रिम कोट 12 अगस्त को सुनवाई करेगा मामले की सुनवाई के दुरान केजरिवाल की और से पेशवरिष वकील अभिशेक मनुस सिंध्वी ने कोड से यकेते हुए समय मांगा कि मामले को खतम करने की बातचीत चल रही है फिर कोड ने सुनवाई कोड टाल दिया जेल से भाराती अर्विन केजरिवाल धरधर रोड शो कर रहे हैं आज मोती नगर में रोड शो के दोरान उन्होंने कहा कि भाजपा के लोग कह रहे हैं कि 20 दिन के बाद मुझे वापस जेल जाना है लेकिन अगर आप सभी जाडू का बटन दबाएंगे तो मुझे जेल जाने की जुरत नहीं पड़ेगे आपके हाथ में बहुत ताकत है हैमन सोरन की गिरफतारी को चुनोती देने वाली याची का और अंतरिम जमानत की मांग वाली याची कपर सिप्रिकोर्ट ने सुनवाई कि इस दोरान जस्तिस खन्ना ने पूछा कि क्या उस जमीन पर सोरन का कबजा है मामली के अगली सुनवाई 17 मई को होगी समाजवादी पार्टी ने अरोप लगाए कि यूपी में कनोज लोकसबा सीट के कनोज में बुद संक्या 354 पर मुस्लिम महिलाओं को आदरकाट से वोट डालने नहीं दिया जा रहा है यहां पर मद्दाताओं को परिशान किया जा रहा है चुनाव आयोग मामले पर संग्यान ले हैदराबाद से AIM IM चीप असदुद्दिन ओवेसी के खिलाफ चुनाव लड़ रही घटना का विडियो सामने आने के बाद माद्वी लत्ता के खिलाब हैदराबाद के फुलीस स्टेशन में केस दर्च कर लिया गया मामले पर हैदराबाद कलेक्टर ने कहा कि माद्वी लत्ता के खिलाब 171C 505C और लोग पृतिनी दिफ अधीनियम की धारा 132 के तैत मामलाद दर्च किया गया है हिमाचल परदेश के मंडी लोकसाबा सीट से भाजपा उम्मिद्बार कंगनर रोनत ने जंसाबकुसम गोदित करते हुए कहा कि हमारे पूर्वा जोने मुगलों की गुलामी देखी उसके बाद अंग्रेजों की गुलामी देखी और पिर कॉंग्रेस का खुशासन देखा लेकिन सही माइने में 2014 में हमें अज़ादी मिली हमें स्वतंत्रता मिली आज खबर दिन बर में इतने ही दिन बर की तमाम खबरों के साथ आप से फिर रूबरू होंगे शुक्रिया